तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने भारतीय तटरक्षकों द्वारा दो मछुआरों पर कथित रूप से गोली चलाए जाने के मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष सवाल उठाया है और ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति से बचने के लिए उनसे दखल की मांग की है। उन्होंने कहा है कि रामेश्वरम से छह मछुआरे 13 नवंबर को मशीनीकृत नौका में सवार होकर समुद्र में मछली पकड़ने के लिए गए थे। मोदी को लिखे अपने पत्र में उन्होंने कहा कि ऐसी सूचना है कि ओलकाकुंडा के निकट तकरीबन चार समुद्री मील की दूरी पर दोपहर करीब सवा तीन बजे अपने समुद्री सीमा क्षेत्र के अंदर मछली पकड़ने के दौरान भारतीय तटरक्षकों ने मछुआरों को जांच के लिए अपनी नौका बंद करने के लिए कहा और उनकी नौका पर गोली चलाई। यह पत्र कल MEDIA में भी जारी किया गया। पलानीस्वामी ने कहा कि घटना में एक मछुआरा पिचाई का बायां हाथ जख्मी हो गया और अन्य व्यक्ति जॉनसन के बाएं कंधे पर चोट लगी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्हें रामेश्वरम में सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका उपचार चल रहा है। उन्होंने कहा कि मछली पकड़ने की नौका में एक गोली बरामद हुई है और उसे बाद में मडपम मरीन पुलिस थाना को सौंप दिया गया है। उन्होंने कहा कि मछुआरों ने यह भी आरोप लगाया है कि तटरक्षक उनकी नौका में आ गए थे और उनके साथ दुर्व्यवहार किया था, लोहे की छड़ से उनकी पिटाई भी की थी। पलानीस्वामी ने कहा कि मडपम मरीन पुलिस थाना में घायल मछुआरों की शिकायत के आधार पर 14 नवंबर को ही घटना की प्राथमिकी दर्ज की गई है। उन्होंने कहा कि इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना से तमिलनाडु के मछुआरों के बीच तनाव और असुरक्षा का भाव पैदा हो गया है और इसलिए मछुआरों ने भारतीय तटरक्षकों की कार्यवाही के खिलाफ आज हड़ताल करने के लिए कहा है। श्रीलंकाई नौसेना द्वारा मछुआरों की गिरफ्तारी की घटनाओं को दोहराते हुए उन्होंने लिखा कि इसकी पृष्ठभूमि में तटरक्षक कर्मियों को धैर्य दिखाना चाहिए।